साथियों, एक ऐसी योजना है जिसमें आपको ब्याज से पूरी तरह से मुक्ति भी मिल सकती है। हर जरूरतमंद को इस योजना के बारे में सब कुछ अच्छी बातें अच्छी तरह पता होनी चाहिए, तभी तो हमारा गरीब भाई बहन उसका फायदा उठा पाएगा। यानी सरकार आपके खाते में कुछ पैसे अलग से डालेगी।
किसान साथियों, अगर आपको पैसों की जरूरत है और पैसा उधार लेना चाहते हैं, लेकिन उधारी पैसों का ब्याज दर ज्यादा देना पड़ता है और साथ में आपको किसी भी प्रकार की सिक्योरिटी चार्ज भी देना पड़ता है, यानी गारंटी के तौर पर किसी भी प्रकार की सिक्योरिटी देनी पड़ती है तब जाकर पैसा दिया जाता है। लेकिन आज की स्कीम इतनी अच्छी है कि आपको किसी भी प्रकार की गारंटर की आवश्यकता बिल्कुल नहीं पड़ेगी और दूसरी बात, आपको किसी भी प्रकार का ब्याज नहीं देना पड़ेगा। आपको मात्र 10 लाख रुपए तक का लोन मिल जाएगा और किसी भी प्रकार का कोलेटरल नहीं देना है, यानी कोई भी सिक्योरिटी नहीं देनी है, कोई भी प्रकार के गारंटर की आवश्यकता पड़ेगी। आप बस सीधे ऑनलाइन आवेदन करके इन 10 लाख रुपए तक की लोन की राशि प्राप्त कर सकते हैं। आपको ना तो बैंक जाना पड़ेगा और ना भी किसी के आगे हाथ फैलाने की आवश्यकता है। बस आपको क्या करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उस लिंक पर आपको क्लिक करना होगा तो आप सीधा इस प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट से अब तक देश के करोड़ों किसान परिवारों ने जो अपनी जरूरत के तौर पर कोई रोजगार शुरू करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास पैसों की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन उनके पास पैसों की कमियां थी, जिसकी वजह से इस प्रधानमंत्री मुद्रा लोन स्कीम के तहत आप ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हैं कि इन सभी लाभार्थियों ने अब तक लोन लिया है। आप अगर इनकी जानकारी जानना चाहते हैं, इनके मुख से जो भी शब्द किस प्रकार ये लोन लिए थे उनके बारे में जानना चाहते हैं, तो आपको क्या करना होगा, सामने ये जो स्क्रीन पर ये पेज दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना के तहत इन सभी किसान साथियों ने लोन लिया था। इस प्रधानमंत्री कामयाबी की जो सच्चाइयां हैं वो आप यहाँ से सुन सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से इनके द्वारा किस प्रकार लोन मिला था और किस प्रकार उन्होंने रोजगार की शुरुआत की थी, आप इनकी पूरी कहानी सुन सकते हैं। और उसके बाद यकीन कीजिए किसान साथियों, आप भी इन सभी लाभार्थियों की तरह आप भी अपनी जरूरत के हिसाब से लोन लेकर अपने रोजगार की शुरुआत कर सकते हैं। प्रधानमंत्री मुद्रा लोन स्कीम योजना बहुत ही अच्छी स्कीम योजना है। अब 2024 में दोबारा से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की एनडीए सरकार बनी है, उसके बाद प्रधानमंत्री मुद्रा लोन स्कीम योजना को एक बार फिर से सुचारू रूप से चालू कर दिया है। प्रधानमंत्री मुद्रा लोन स्कीम योजना के तहत गैर सरकारी और लघु उद्योगों को, उद्यमों को 10 लाख रुपए तक का ऋण उपलब्ध करवाने के लिए सरकार ने इस योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत प्राइवेट बैंक और लघु सहकारी बैंक, एमएफआई बैंक, जो भी जितनी भी सरकारी बैंक होती है उन सभी से ऋण उपलब्ध किया जाता है। आपको घर बैठे ऑनलाइन इस पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन करना पड़ता है और लोन की राशि सीधे आपके बैंक खाते में पहुंचा दी जाएगी। अब चलिए जानते हैं कि आपकी जरूरत के हिसाब से आपको लोन कितना दिया जाएगा और कौन-कौन से लोन प्रकार इसमें बताए गए हैं। इस योजना के तहत अगर आपको पचास हजार रुपए तक की लोन की आवश्यकता है तो आप शिशु तरुण शिशु लोन योजना के तहत ऋण की प्राप्ति कर सकते हैं। वहीं अगर आपको पचास हजार से पांच लाख रुपए तक के लोन की लोन, लोन की राशि आपको जरूरत है तो फिर आपको किशोर लोन योजना के तहत इस सेक्शन पर आपको क्लिक करना होगा। और तीसरी बात है कि अगर आपको पांच लाख से दस लाख रुपए तक की लोन की आवश्यकता है तो तरुण लोन स्कीम के तहत यहां पर आवेदन करके आप लोन ले सकते हैं। क्या करना है, इसके बाद आपको एक छोटा सा फॉर्म मिल रहा है, इस फॉर्म को अप्लाई करना होता है। इस फॉर्म में आपको लाभार्थी का नाम, address, mobile number, bank detail, इस प्रकार की सामान्य डिटेल होती है जिसमें Aadhaar card, date of birth day, PAN card detail, personal detail है, एड्रेस की प्रूफ की कोई वैलिडिटी है वो आपको बतानी होगी और सिंपल तरीके से आपका आवेदन हो जाएगा। लेकिन आवेदन करने से पहले लाभार्थी के पास कुछ जरूरी दस्तावेजों की आवश्यकता जरूर पड़ेगी, जिनके बारे में यहाँ आपको विस्तार से बताया गया है कि आप किस प्रकार कौन-कौन से डॉक्यूमेंटों की प्रक्रिया के अनुसार इसमें लाभ ले सकते हैं। इसमें बताया गया है कि आपका एक तो वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस भी हो सकता है, पैन कार्ड भी हो सकता है, एड्रेस प्रूफ के तौर पर जो डॉक्यूमेंट होता है वो आपको आवश्यकता पड़ेगी। और दूसरी बात, आपको आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पर भी बताना पड़ेगा कि ये डॉक्यूमेंट आप सभी आप लाभार्थियों का है, जिसमें आप voter ID card, driving licence की आवश्यकता पड़ सकती है। और तीसरा है इसमें आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पर इसके अलावा आपको अपने परिवार की दो लाख रुपया से वार्षिक आय होगी तब भी आपको लोन दिया जाएगा। अगर आपकी दो लाख रुपया से अधिक होगी तो फिर आपको लोन की आवश्यकता के अनुसार आपकी कैटेगरी के अनुसार लोन दिया जाएगा। तो कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिनकी भी आपको इस लोन लेने समय आवश्यकता पड़ेगी, जिसमें आपका voter ID card, driving licence, PAN card, Aadhaar card, mobile number, electricity bill, इस प्रकार के प्रूफ होते हैं, वो डॉक्यूमेंट आपके पास होंगे तभी आपको इस लोन की प्रक्रिया के अनुसार आवेदन करके दस लाख रुपए तक की लोन की राशि प्राप्त कर सकते हैं। अब आप ये बताना जरूर आप कमेंट करके कि हमें दस लाख रुपए तक की लोन की प्रोसेस में मुद्रा लोन के लिए आवेदन करते समय ये फॉर्म किस प्रकार जमा करना होगा, इसके बारे में कमेंट में जरूर बताना। अगर आपको इस आवेदन फॉर्म को भरने में दिक्कत हो रही है तो आप कमेंट में बताएंगे तो हम आपको नए वीडियो में प्रधानमंत्री मुद्रा लोन स्कीम योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने की पूरी डिटेल बताएंगे। और अगर आपको इस लोन के बारे में ये आवेदन फॉर्म सही तरह से आपका भरा जाता है तो आप अपने नजदीक में तहसील होती है, तहसील कार्यालय ऑफिस में आपको प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना की एक ऑफिशियल ऑफिस मिल जाएगी, वहां जाकर इस फॉर्म को जमा करवा देना है। जमा करवाने के बाद आपके फॉर्म की जांच की जाएगी। उसके बाद जो आपका बैंक अकाउंट आपका इसमें एड्रेस के तौर पर सिलेक्ट किया है आपने, जिस बैंक में आपको इन पैसों की आवश्यकता है वहां पर वहां पर आपका एक मैसेज चला जाएगा और बैंक द्वारा सीधा आपके बैंक खातों में ये पैसा जरूरत के हिसाब से सही इंफॉर्मेशन होने पर ट्रांसफर कर दी जाती है। तो मुद्रा लोन स्कीम योजना अब देश के करोड़ों किसान परिवार इस योजना का लाभ ले रहे हैं। आपको किसी भी प्रकार के गारंटर की आवश्यकता बिल्कुल नहीं पड़ेगी और ना ही आपको इस योजना के तहत ब्याज दर देनी पड़ेगी। सीधा आपको जितना आपने पैसा लिया है वो पैसा सीधा आप धीरे धीरे किस्तों में वापस जमा करवा सकते हैं। जैसे ही आपके पास पैसे पूरे हो जाएंगे तो उसके बाद आपका सिविल स्कोर के अनुसार 10 लाख जो लोन स्कीम है इससे आपको 50 लाख वाली लोन स्कीम के तहत कन्वर्ट कर दिया जाएगा। यानी अगर आपका सही तरह से व्यवहार किया गया है बैंक के साथ, इस योजना के साथ आपने जो पैसे लोन के तौर पर लिए हैं उन पैसों को वापस चुकता किया है तो आप बड़ी स्कीम के तहत आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद आप अगर सिलाई मशीन का कार्य करते हैं या वेंडर्स का काम करते हैं या कोई अन्य काम के तौर पर कोई रोजगार शुरू करते हैं तो इन सभी के बारे में ट्रेनिंग लेकर आप अपने बिजनेस की नई तरह से शुरुआत कर सकते हैं। अब मैं समझता हूं कि इस वीडियो में जो हमने वीडियो में बताया है कि प्रधानमंत्री मुद्रा लोन स्कीम के तहत किसान लाभार्थी 10 लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं और लोन लेकर अपने बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। बिना ब्याज पर यह लोन दिया जा रहा है। इस स्कीम की इंफॉर्मेशन को सही तरह से आपने समझ लिया है और इस वीडियो में बताई गई इंफॉर्मेशन आपको बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आ गई है तो आप वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपको प्रधानमंत्री मुद्रा लोन स्कीम योजना का ये ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने में दिक्कत हो रही है तो कमेंट में बताएं, हम आपको नए वीडियो में इसकी पूरी जानकारी भर के आपको बताएंगे और उसके बाद आपको पूरी तरह से लोन की प्राप्ति लेने में से कोई नहीं टाल सकता। Thank you, धन्यवाद।
3 लाख रुपए तक का कर्ज मिलेगा, आपको ऋण मिलेगा। और ये भी सुनिश्चित किया गया है कि इस ऋण का ब्याज बहुत ही कम रहे। सरकार ने प्रावधान ये किया है कि पहली बार में अगर आपने की ट्रेनिंग हो गई, आपने नए टूल ले लिए, तो पहली बार आपको 1 लाख रुपए तक का ऋण मिलेगा।